लोकसभा चुनाव 2024 के लिए बहुत कम समय का वक्त बचा है। इस बीच एनडीए गठबंधन की क्या कुछ तैयारी चल रही है, चलिए जानते हैं यूपी के केंद्रीय मंत्री एसपी सिंह बघेल जी से। सर, क्या कुछ तैयारी चल रही है एनडीए गठबंधन की?
जो फौजें शांति काल में पसीना बहा लेती हैं उन्हें युद्ध के मैदान में खून बहाने की आवश्यकता नहीं होती है। सेवा ही संगठन के तर्ज पर बूथ अध्यक्ष से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष ने परिश्रम की पराकाष्ठा की है। मोदी जी की केंद्र सरकार की कल्याणकारी योजनाएं, राज्यों की योजनाएं और बूथ अध्यक्ष से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष की परिश्रम की पराकाष्ठा से निकले हुए पसीने से 400 पार कमल खिलेगा।
मिशन 80 को बीजेपी कैसे पूरा कर पाएगी?
और मैंने कहा कि अगर लाभार्थी लाभार्थी मोदी जी के लाभार्थी लाभार्थी अगर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों को वोट दे दें तो तमिलनाडु में भी सीटें निकलना शुरू हो जाएंगी। ये कृतज्ञ राष्ट्र है, मुंह खाता है तो आंखें झुकती हैं। और जो शौचालय की योजना थी या आवास की थी या गैस के सिलेंडर की है या आयुष्मान कार्ड है या किसान सम्मान निधि है या विधवा दिव्यांग वृद्धावस्था पेंशन है या स्वनिधि योजना है या मुद्रा योजना है, ये मैंडेटरी नहीं थी, ये ऑब्लिगेटरी हैं। परम पूज्य बाबा साहब के संविधान में ये नहीं लिखा है कि राज्य का, केंद्र सरकार का फंडामेंटल ड्यूटी थी कि वो शौचालय बनाए और उपयोग करे जनता, मकान बनाए और सिलेंडर दे और पाँच किलो गेहूं और चावल अस्सी करोड़ लोगों को दे। ये मोदी जी गरीब घर में पैदा हुए। मैं अक्सर कहता हूँ मुंशी प्रेमचंद की पूछ की रात की कहानी को डनलप पिलो पे सोने वाले, एसी में रहने वाले याद करके नब्बे परसेंट नंबर ला सकते हैं, लेकिन उसके दर्द मर्म को वही समझ सकता है जिसने पूस की ठंडी रात एक पिछौरा में काटी हो। राहुल गांधी तो ये भी नहीं जानते होंगे पिछौरा किसे कहते हैं, चद्दर में। मोदी जी दस बाई बारह के मकान में रहे, माँ ने चौका बर्तन किया और खुद ने चाय बेची है। इसलिए मैं तो हमेशा कहता हूँ कि इस देश का प्रधानमंत्री ईश्वर हमेशा महागरीब बनाना, लेकिन शर्त है कि लुटियन जोन में आके उसको अपनी गरीबी याद रहे तो मोदी जी जैसी कल्याणकारी योजनाएं वो बना देगा।
सर, समाजवादी पार्टी से एक अलग रिश्ता रहा है आपका, तो क्या लगता है मैनपुरी में और बदायूं में बीजेपी समाजवादी पार्टी को मात दे पाएगी?
आज भी समाजवादी पार्टी ने उनकी प्री सीट कन्नौज में डिम्पल जी को हरा दिया है, बदायूं में धर्मेंद्र को हरा दिया है, फिरोजाबाद में अक्षय जी को हरा दिया है। मुलायम सिंह यादव अकेले मैनपुरी से जीते थे और अखिलेश जी आजमगढ़ से, तो उपचुनाव में हम लोगों ने आजमगढ़ भी ले ली है और उपचुनाव में रामपुर भी ले ली है। तो मुझे लगता है कि इस समय मोदी जी दुनिया के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता हैं, गांव-गांव में उनके लाभार्थी हमें मिलते हैं और उनका ये कहना है कि आपस में एक दूसरे को गाली देने वाले अगर एक हो रहे हैं तो मोदी जी ने ऐसा क्या बुरा किया है। तो हम भी ठंड में तापते हुए वाल्मीकि से लेकर ब्राह्मण तक मोदी जी को एक सुरक्षा कवच देंगे। और मेरे से एक ने कहा कि अपने इंटरव्यू में ये ज़रूर कहना कि हमें कालिदास ना समझें इंडी के लोग, कि जिस पेड़ पे बैठ के हम पाँच किलो गेहूं चावल ले रहे हैं, मकान ले रहे हैं, आवास ले रहे हैं, आयुष्मान कार्ड ले रहे हैं, किसान सम्मान निधि ले रहे हैं, हम उस पेड़ को नहीं काटेंगे।
बिल्कुल। एक आखिरी सवाल, अब आप लोग भी कह रहे हैं कि 80 में से 80 आपकी, उधर akhilesh yadav भी कह रहे हैं कि 80 में से 80 उनकी, आखिर असल में किसकी है 80 में से 80?
क्या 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 मोदी जी को भी वो चुनाव हराने की स्थिति में? चलो तो फिर उनका तो यही झूठ है कि मोदी जी अगर पर्चा दाखिल करके एक भी बार ना जाएं तो पाँच लाख का सर्टिफिकेट लेने जाएंगे। उनके ही विकास कार्यों का उनका नाम लेके उनके लाभार्थियों से मिलके हम अपनी सीट चार लाख से आसपास जीतेंगे। तो इस शताब्दी का एक जिम्मेदार नेता द्वारा कहा गया सबसे बड़ा झूठ है जो akhilesh yadav ने कहा कि वो अस्सी जीत रहे हैं।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। दरअसल एनडीए गठबंधन की क्या कुछ तैयारी चल रही है वो खुद एसपी सिंह बघेल ने बता दिया है। खैर, इंतजार है 24 के चुनाव का, देखना ये होगा कि इंडिया गठबंधन को जीत मिलती है या फिर एनडीए गठबंधन को। कैमरामैन साहिल अंसारी के साथ सबा शाहिद शेख, News24.